पहले तो जो उपाय बताने जा रही हूँ, उसके लिए हमें एक ये मोली चाहिए, एक हमें कैंची चाहिए और ये उपाय हो जाएगा। लेकिन उससे पहले हाथ जोड़कर आपसे निवेदन है, जैसे मैं इस उपाय को करने वाली नहीं हूँ, मेरा टचवुड देव पूरी बात सुनता है, सब कुछ करता है, तो इस उपाय की ज़रूरत नहीं है। क्यों आपको ये बोल रही हूँ, अगर आपका बच्चा आपकी बात सुनता है तो ज़बरदस्ती इस उपाय को ना करे। लेकिन कुछ बच्चे बच्चे होते हैं जो माएँ आकर कहती हैं, कमरे में बैठा रहता है, तीन तीन दिन नहाता नहीं है, ज़िद करता है, मुझसे लड़ता है, मुझ पर हाथ उठाता है, पढ़ना नहीं चाहता, घर में चोरी करता है, बदतमीज़ी करता है, मेरा बेटा ड्रग्स लेने लगा है। अगर आपका बेटा या बेटी आपकी बात नहीं सुनते तो कल अमावस पर, मौनी अमावस्या पर मौन रहकर अपने बच्चे के माथे पर यहाँ पर इस धागे को आप रखेंगे और इस तरह से उसे नीचे छोड़ देंगे, पूरा नीचे नाखून तक उसके ले जाएंगे। और जब नाखून के पास जाएंगे तो जहाँ पर नाखून के पास उसका धागा कंप्लीट हो रहा होगा तो कैंची से काटते हुए आप बोलेंगे, सारे नेगेटिव बातों से तुझे दूर कर रही हूँ, तेरी सारी नेगेटिव बातें जो है वो मैं काट रही हूँ, उन्हें ख़त्म कर रही हूँ। आप पूरा ऐसा ऐसा सिर्फ बच्चे के लिए नहीं, अपनी बेटी के लिए, बेटे के लिए, अपने हस्बैंड के लिए भी कर सकते हैं। कुछ लोग ऐसे होंगे जिनके बच्चे ये धागा नापने भी नहीं देंगे, तो वो जब सो रहे हो तब नाप लेना, सोते सोते नाप लेना। और धागा ये मोली होनी चाहिए जो हम हाथ में बांधते हैं। उसके बाद आप उसका नाम लेकर सात बार, जैसे कि मेरा नाम ले रहे हैं राखी, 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 और इधर से भी मैंने बांध दिया ये राखी। उस पूरे धागे में थोड़ी थोड़ी दूर पर आप सात गांठें बांध दीजिए उस व्यक्ति का नाम लेकर, और तुलसी के गमले में जाकर इसे लपेट कर दबा दीजिए और मिट्टी के अंदर पूरा गाड़ दीजिए कि तू मेरी बात सुन, नकारात्मक बातों को छोड़ दे और पॉजिटिव रहे। बस इस उपाय को कल के दिन कर लीजिए और अगली अमावस्या फिर इस उपाय को रिपीट कर सकते हैं। जब जब आप इस उपाय को करेंगे उस व्यक्ति, उस बच्चे की नेचर में आपको शत प्रतिशत चेंज नज़र आएगा और वो आपकी बात सुनता। पूजा ने अभी मुझसे एक और बहुत अच्छी बात पूछी कि मैम अगर किसी का बच्चा दूर हो वो क्या करेगा। अगर आपका बच्चा दूर है तो उसकी सिंगल फ़ोटो पर जितना वो फ़ोटो में दिखाई दे रहा है उतनी ही फ़ोटो में उसकी फ़ोटो की माथे पर रखकर धागे को और नाप लीजिएगा। मतलब फिफ्टी परसेंट काम करेगा, फिर फिफ्टी परसेंट काम नहीं करेगा। पर कुछ ना करने से करना अच्छा, क्योंकि मौनी अमावस्या बहुत बड़ा दिन है, तो उपाय हमारे हाथ से क्यों जाए, वी शुड डू इट, ठीक है ना। God bless.